Hello friends, welcome back. मेरा नाम है सोनांशु और हमने लास्ट वीडियो के अंदर किया था hardware एंड Hardware Components, और इस वीडियो में हम उन्हीं Components को आगे डिटेल में देखने वाले हैं। तो अगर आप लोगों ने पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो please go and check it out, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। एंड चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी ये वीडियो है इसके अंदर जो कंपोनेंट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Hardware का, वो है Input Devices. तो ये वो सारी Input Devices यहाँ पे लिस्टेड हैं जो उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। उससे पहले हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि Input Devices की एक डेफिनेशन के ऊपर कि वो क्या होती हैं। दोबारा से, the hardware that is used to supply input to the computer is called Input Devices. तो फ्रेंड्स, हम क्या बोल रहे हैं कि जो Hardware है जो कि हमारा यूज किया जाता है इनपुट देने के लिए, इनपुट सप्लाई करने के लिए कंप्यूटर को, उसे हम Input Devices बोलते हैं। तो वो कौन-कौन से hardwares हैं, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। तो हमारे कुछ एग्जाम्पल्स जो हम कवर करेंगे इस वीडियो के अंदर वो होंगी keyboard, trackball, light pen, touch screen, joystick, barcode reader, scanner, mouse, magnetic character reader, keypad, optical mark reader, webcam, microphone, magnetic ink character recognition reader. और भी बहुत सारी होती हैं, पर इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं के बारे में डिटेल जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा सबसे पहला जो हमने एग्जाम्पल एक्सप्लेन करने के लिए लिया है वो है Keyboard, जो कि हमारी एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेंगे। A keyboard is the most popular input unit. It looks like a typing machine. जो हमारा Keyboard है वो सबसे ज़्यादा जो है पॉपुलर इनपुट यूनिट है, ये हम सबको मालूम है। और उसकी जो दिखना है वो कैसा है, वो एक टाइपिंग मशीन जैसा दिखता है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। It is connected with a cable with CPU. Nowadays wireless keyboards are also available. तो यहाँ पे हम क्या बता रहे हैं कि जो हमारा Keyboard है वो केबल्स के थ्रू हमारे सीपीयू से कनेक्टेड होता है, पर वहीं पे हम इन्होंने ये भी बताया है कि जो आजकल Keyboard हैं वो वायरलेस भी आने लगे हैं मार्केट में, जिसमें कि किसी भी केबल की जरूरत हमें नहीं पड़ती है। Third point, keyboards are made in various models. Some have 101 keys, some have 104 keys. These days 110 keys That is 110 keys keyboards are available. तो यहाँ पे हम बता रहे हैं कि जो कीबोर्ड्स हैं वो बहुत सारे मॉडल्स में बनते हैं। कुछ मॉडल्स जो पहले आते थे उसके अंदर 101 कीज होती थी, कुछ में 104 भी होती थी और आजकल ऐसे कीबोर्ड्स भी आने लगे हैं जिसके अंदर 110 कीज भी होती हैं। वो आपकी सारी जो है वो मॉडल टू मॉडल डिपेंड करती हैं। अब जो हमारा Keyboard है यूजली उसके अंदर जो कीज हमारी कॉमन रहती हैं वो यहाँ पे हमने लिस्ट डाउन की है जो हम देखेंगे। तो वह एक होती है टाइपिंग कीज। ये कौन सी कीज होती हैं? Letter keys A to Z और जो होती हैं डिजिट कीज ज़ीरो टू नाइन। तो अब हम ये क्या बोल रहे हैं कि जो हमारी कीज होती हैं जिनके ऊपर ए बी सी लिखी होती है ए से लेके जेड तक, या फिर हमारे डिजिट्स लिखे होते हैं प्रिंटेड होते हैं ज़ीरो से लेके नाइन तक, उन कीज को हम क्या बोलते हैं? उन कीज को हम बोलते हैं टाइपिंग कीज। ठीक है, उसके बाद है numeric keys. It consist of a set of seventeen keys. अब जो हमारे न्यूमेरिक कीज हैं वो सत्रह जो है न्यूमेरिक कीज हैं। उसके बाद आती हैं function keys. 12 function keys are present at the top of the keyboard. Each function key has a unique meaning and it is used for some specific purpose. अब ये फंक्शन कीज कौन सी होती हैं? ये बारह कीज होती हैं जो हमारे Keyboard के बिल्कुल टॉप जो रो होती है, सबसे पहली लाइन होती है उसके अंदर होती हैं। ये एफ से स्टार्ट होती हैं, F one, F two, F three, ठीक है। ये कंप्लीट जो है हमारी एफ ट्वेल्व तक होती हैं। दैट इज वाई हम कह रहे हैं कि वो ट्वेल्व फंक्शन कीज होती हैं। हर की का अपना एक यूनिक पर्पस होता है, एक यूनिक काम होता है जो वो परफॉर्म करती है, ठीक है। उसके बाद आती हैं control keys. These keys provide cursor and screen control. It includes four directional arrow keys, home, end, insert, delete, page up, page down, control, CTRL, alternate, ALT, escape, ESC keys. तो ये हमारी होती हैं कंट्रोल कीज। ये क्या करती हैं, जो हमारा कर्सर होता है स्क्रीन के ऊपर उसको मूव करने के लिए, उसके ऊपर कंट्रोल रखने के लिए हमें हेल्प करती हैं। तो हमारी चार एरो कीज होती हैं जो हमें कर्सर को up, down, right and left करने में हेल्प करती हैं। होम की होती है जो बिल्कुल स्टार्टिंग में लेके आने के लिए हेल्प करती है, वैसे ही एंड की जो है वो लास्ट में लेके जाने के लिए। इंसर्ट की है जब भी हमें कुछ इंसर्ट करना हो, डिलीट की, ऐसे ही हमारे पास कंट्रोल की, ऑल्टरनेट की और एस्केप की हैं, ठीक है। जब भी ऐसे किसी चीज से बाहर आना है तो एस्केप की का यूज किया जाता है। कंट्रोल की हमारे बहुत सारी बाकी की कीज के साथ मिलके एक्शंस परफॉर्म करने के साथ काम आती है, जैसे कि कंट्रोल एक्स करेंगे तो कट हो जाएगा, कंट्रोल वी करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा। तो ये सारी कंट्रोल कीज हैं। एट्थ पॉइंट करेंगे special purpose keys.
Enter, shift, caps lock, num lock, space bar, tab, print screen, ये हमारी क्या है, कुछ स्पेशल पर्पस कीज हैं, ठीक है। जैसे कैप्स लॉक की है, जब हम इसको ऑन करते हैं तो जो जो भी हम टाइप करेंगे Keyboard से वो कैपिटल लेटर्स में आएगा। जैसे कि हम टाइपिंग कीज हैं, ठीक है, आपने कैप्स लॉक ऑन की और आपने ए प्रेस किया तो जो ए है वो कैपिटल डलेगा। वहीं पे अगर आपने कैप्स लॉक की को बंद कर दिया है, ऑफ कर दिया है और आप ए टाइप करेंगे तो स्मॉल डलेगा, ठीक है। ऐसे ही ये कुछ हमारी स्पेशल पर्पस कीज होती हैं। चलिए आगे देखेंगे। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारी Input Devices के बारे में आज हम बात करेंगे वो है Mouse. चलिए first point, mouse is a very popular input device. Mouse एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर इनपुट डिवाइस है। It is a pointing device, ये उसको हम दूसरे नाम से जो बुलाते हैं वो है pointing device. It shows an arrow like image on the screen, the arrow is called mouse pointer. तो जब भी हमने देखा है कि हम Mouse से काम करते हैं तो वो एक पॉइंटर लेके आता है स्क्रीन के ऊपर, जिसका जो शेप है वो एक एरो की तरह होता है बाय डिफॉल्ट। वो आप चेंज भी कर सकते हैं, बट अगर आप उसको चेंज नहीं करते हैं तो जो बाय डिफॉल्ट होता है वो एक एरो की तरह नजर आता है और उसे हम Mouse पॉइंटर बोलते हैं। A mouse has two or three buttons for feeding and editing data. Mainly left button is pressed for input activities, right button is clicked for editing activities. Rolling button is used to scroll the data vertically up and down on the monitor. तो जो हमारा Mouse होता है उसके ऊपर यूजुअली तीन बटन होते हैं। One, this one, this is called the left button, then this one is the right button, और जो उसके बीच में ये जो रोलिंग बटन है इसे हम जो है रोलिंग बटन ही बुलाते हैं। ये हमारा स्क्रीन पे कुछ भी जो डेटा है उसको ऊपर नीचे करने के लिए, पेज को मूव करने के लिए काम आता है। अब जो Mouse है हमारा वो हमें डेटा फीड करने के भी काम आता है और डेटा एडिट करने के भी। अब फीड करने से हमारा मतलब ये नहीं है कि हम इसके साथ कुछ टाइप कर सकते हैं। फीड करने से मतलब ये है कि जहाँ पे भी हमें फीड करना है हम वहाँ पे पॉइंट कर सकते हैं Mouse पॉइंटर की हेल्प से, और वहाँ पे अपना बाद में Keyboard के साथ टाइप करके कुछ भी फीड कर सकते हैं। एडिटिंग में भी वही चीज़ है, हम कुछ भी इसको इसकी मदद से कुछ सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको चेंज कर सकते हैं। अब जो हमारा ये लेफ्ट और राइट बटन है इसके ऊपर अगर हम देखें तो जो हमारा लेफ्ट बटन है यूजुअली वो इनपुट एक्टिविटीज के काम आता है, ठीक है। जब भी हम उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो कुछ हम कहीं पे पॉइंट कर सकते हैं, और जो हमारा राइट बटन है वो किसी भी एडिटिंग एक्टिविटी के काम आती है। जब हम उस पर किसी भी डेटा को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करते हैं तो हमें कुछ ऑप्शंस दी जाती हैं जिनसे हम एडिटिंग परफॉर्म कर सकते हैं। चलिए फिफ्थ पॉइंट देखेंगे। You can use mouse diagonally, vertically, horizontally to reach at any position of the monitor and the document. अब जो हमारा Mouse है वो आप किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, डायगनली हो, ऊपर नीचे हो, हॉरिजॉन्टली हो, किसी भी तरीके से आप उसको किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, और वो उसी तरीके से आपका जो Mouse पॉइंटर है वो आपके मॉनिटर पे डॉक्यूमेंट के अंदर भी मूव होता रहता है।
चलिए आगे देखेंगे सिक्स पॉइंट टू टाइप्स। अब इसके जो Mouse है जो उसके दो टाइप्स होते हैं। One is mechanical mouse. It is fitted with a rubber or a metal ball under it and the pointer reacts on the screen when the mouse rolls on the ball. अब मैंने आपको अगर पिछली वीडियोस में भी याद हो तो हमने बात की थी कि जो कुछ पुराने Mouse होते थे, जो मैकेनिकल Mouse होते थे, उनके नीचे सरफेस पे एक बॉल लगी होती थी और वो जो बॉल है वो आपके सरफेस के ऊपर जहाँ पे भी आप Mouse को चला रहे हैं उसके साथ साथ मूव करती थी, जिससे कि हमारा जो Mouse पॉइंटर था उसको सिग्नल मिलता था कि उसको कहाँ पे मूव करना है। तो उन माउसेस को हम बोलते थे मैकेनिकल Mouse. और जो सेकंड Mouse है वो है ऑप्टिकल Mouse. ये वो Mouse हैं जो आजकल हम जनरली देखते हैं। There are laser rays in place of ball. जो बॉल है उसकी जगह पे कुछ लेजर रेज होती हैं। When the mouse is moved, laser rays hit the surface and provide direction to the pointer on the screen. अब वही काम जो पहले एक बॉल कर रही थी वो एक लेजर लाइट करती है। जो लेजर है वो आपके सरफेस पे पड़ती है जहाँ पे आप Mouse को मूव कर रहे हैं और वहां से वो सिग्नल भेजती है पॉइंटर को कि उसको किस डायरेक्शन में मूव करना है। तो ये थी हमारी दो types, mechanical mouse and optical mouse. Seventh point, optical mouse are costlier than mechanical mouse. अब ऑब्वियसली जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी तो जो हमारी बॉल थी वो लेजर लाइट से रिप्लेस हो गई, बट जो ऑप्टिकल Mouse हैं वो थोड़े महंगे होते हैं मैकेनिकल Mouse के कंपैरिजन में। Eighth point, now wireless mouse are also available in the market. Their connectivity with computer is made through rays. अब जो हमारे Mouse थे पहले ऐसे करके एक वायर होती थी जिसके साथ वो कनेक्ट होते थे सीपीयू से, लेकिन आजकल वायरलेस Mouse भी अवेलेबल हैं, ठीक है, और उनकी जो कनेक्टिविटी है वो केबल से यूज ना होके रेज के थ्रू होती है, ब्लूटूथ रेज के थ्रू हो जाती है। नेक्स्ट हम देखेंगे, it is easier to work with wireless mouse but they are costlier than other types of mouse and we have to change its battery where now and then. अब ये क्या बोल रहा है कि जो वायर्ड Mouse है, जो जिन पे केबल से कनेक्ट करते हैं उन्हें वायर्ड Mouse कहते हैं, उनसे काम करने से इजी होता है वायरलेस Mouse के साथ काम करना, पर जो वायरलेस Mouse है वो थोड़ा महंगा है वायर्ड Mouse के साथ, जिनके साथ केबल होती है थोड़े सस्ते होते हैं, वायरलेस वाले थोड़े महंगे हैं। और जो वायरलेस Mouse होते हैं वो बैटरी के ऊपर चलते हैं क्योंकि और तो कोई कनेक्टिविटी का सोर्स नहीं है जिसे हम कनेक्ट करें, तो वो उनके अंदर जो बैटरीज हैं वो भी हमें डालनी पड़ती हैं और चेंज करनी पड़ती हैं। वहीं पे अगर हम केबल वाला Mouse देखें तो उसके अंदर हमें कोई भी बैटरी नहीं डालनी नहीं डलती है, नहीं डालनी पड़ती, क्योंकि वो ऑलरेडी हमारे सीपीयू के साथ कनेक्टेड होता है और वो जो हमारे कंप्यूटर में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रही है उसी से चल रहा होता है। चलिए आगे देखते हैं।
तो फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है light pen. It is in the form of a pen shaped light sensitive device. अब जो हमारा Light Pen है, जैसे उसका नाम है, वो एक पेन की शेप में होता है, ठीक है। It is another input a pointing device. अब जो हमारा Light Pen है वो भी एक इनपुट डिवाइस है, इसको भी हम एक पॉइंटिंग डिवाइस बोलते हैं। It is connected with the computer and used to draw objects and highlight the text on the computer screen. अब ये जो है ये हमारा कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो जाता है, इसकी मदद से हम कंप्यूटर के ऊपर कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं, किसी भी डॉक्यूमेंट को पढ़ते हुए वहां पे कुछ हाईलाइट कर सकते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। The pen contains light sending mechanism at the end of the pen. अब जो ये हमारा पेन है इसके एंड के ऊपर बिल्कुल एक लाइट सेंडिंग मैकेनिज्म लगा होता है जिससे वो ट्रैक करता है कि कहाँ पे क्या हो रहा है। Fifth point, they are particularly use for graphics. अब जो Light Pen है उनका जो अगर हम एप्लीकेशन देखेंगे वो सबसे ज्यादा कहाँ यूज होते हैं, तो वो ग्राफिक्स का काम करने में यूज होते हैं। कुछ भी ड्राइंग का काम है या जितने भी ग्राफिक डिजाइनर्स हैं या एनिमेटर्स हैं वो लोग यूज करते हैं। Sixth, in some offices like registration and licensing authority, light pen is used to get the signatures of applicant on license. तो अब जो ये लाइट पेन्स हैं इनको और कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, इनका इस्तेमाल होता है कहीं पे भी सिग्नेचर्स करने के लिए। तो इसकी सबसे कॉमन एग्जांपल है, अगर आप में से कभी ने किसी ने ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया हो तो वहां पे जब आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर्स के लिए आपको बुलाया जाता है, तो जब आपको साइन करने के लिए बोला जाता है तो वो जो सिग्नेचर्स हैं डिजिटली लिए जाते हैं आपके Light Pen के थ्रू। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। चलिए फ्रेंड्स, तो हमारी नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है Scanner. फर्स्ट पॉइंट देखेंगे, scanner is an input device which scans an image और ऑब्जेक्ट। जो हमारा Scanner है वो किस काम आता है, वो किसी भी इमेज को या किसी भी ऑब्जेक्ट, किसी भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करने में हमारी मदद करता है। Scanner is connected to the computer. जो हमारा Scanner है वो हमारे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो जाता है। The image which is to be scanned is placed on the scanner glass and is covered. So जो यहाँ पे आप यहाँ पे स्पेस देख सकते हैं, इसके स्क्रीन के ऊपर हम अपना डॉक्यूमेंट रखते हैं, जो भी हमें स्कैन करना है, चाहे फिर वो फोटोग्राफ हो या किसी भी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट हो। और जो ये उसके ऊपर हम ढक्कन देख सकते हैं, एक लिड है, इसको हम क्लोज कर देते हैं। It sends a high beam of light across the image और the object and records it. जब आप इसको बंद कर देते हैं उसके बाद क्या होता है, जब Scanner स्कैन करना स्टार्ट करता है तो एक बहुत ही ज्यादा हाई लाइट ऑफ बीम जो है वो ऐसे क्रॉस करती है। अगर आपने वो कभी फोटोकॉपी मशीन में भी देखी हो तो जब भी एक फोटोकॉपी मशीन काम कर रही होती है उसके अंदर एक बहुत ऐसे बीम ऑफ लाइट ट्रैवल करती है, सेम तरीके से एक Scanner में भी करती है। Fifth point, the scanned image is displayed on the monitor. अब जो भी आपने यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है, जो फोटोग्राफ रखी थी वो स्कैन होने के बाद आपको आपके Computer Screen, आपके मॉनिटर के ऊपर दिखती है। The image can be edited. अब जो आपने स्कैन कर ली है इमेज, जो आपने कंप्यूटर के अंदर सेंड कर दिया, आपको मॉनिटर पे दिख रही है, आप उसको एडिट कर सकते हैं। जैसे कि आप किसी भी फोटोग्राफ की बात करें तो आप ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, उसका साइज क्रॉप करके छोटा कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट चेंज कर सकते हैं, या कुछ भी किसी भी प्रकार की आप उसमें एडिटिंग कर सकते हैं। Seventh point, the scanned image can be saved in various formats in computer for using the same in different softwares, CorelDRAW, Photoshop, PageMaker, Paint, etcetera. अब यही जो आपकी हमने इमेज की बात की जिसको आप एडिट कर सकते हैं, आप उसको बहुत सारे फॉर्मेट्स में सेव भी कर सकते हैं। ठीक है, आपको जो भी फॉर्मेट चाहिए, जिस भी इमेज का फॉर्मेट चाहिए आपको डिफरेंट सॉफ्टवेयर में एडिटिंग करने के लिए, जैसे कि कॉरल ड्रॉ है, फोटोशॉप है, आपको जिस भी फॉर्मेट में उसको चाहिए आप उसको सेव भी कर सकते हैं और बाद में उसको इन सॉफ्टवेयर में यूज करके सॉफ्टवेयर की मदद से एडिट कर सकते हैं। Eighth point, A scanner can also be termed as processing device as it convert a picture into an array of pixels. ये चीज देखेंगे हम, ध्यान रखेंगे कि जो हमारा Scanner है वो इनपुट डिवाइस तो है ही है, पर उसी के साथ साथ हम इसको एक प्रोसेसिंग डिवाइस भी बोल सकते हैं। अब उसका क्या रीजन है कि जो Scanner है वो एक पिक्चर को एक एरे ऑफ पिक्सल्स में कन्वर्ट करता है। ठीक है, एक पिक्चर है, जब उसने उसको स्कैन करके कंप्यूटर में सेंड किया तो वो किस प्रकार से सेंड होता है, वो as a array of pixels. हम लोग सब जानते हैं कि जो एक पिक्चर है या एक डॉक्यूमेंट है बहुत सारे पिक्सल से जुड़कर बनता है। ठीक है, तो जब कंप्यूटर के अंदर हमारा डेटा Scanner भेजता है तो वो इसी एरे इज एक लाइन पूरी लंबी, ठीक है, एक के बाद एक चीज लगी होती है, पिक्सल्स एक के बाद लगे होते हैं, उसके वे में उसको भेजा जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो Scanner है वो इनपुट डिवाइस होने के साथ साथ एक प्रोसेसिंग डिवाइस भी है। चलिए आगे चलेंगे। चलिए फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है Microphone. This is a voice input device. जो Microphone होता है उससे क्या होता है, हम लोग आवाज जो है हमारी वो एज एन इनपुट देते हैं। So it's a voice input device. This device converts the spoken words into binary code so that computer can understand them. अब जो माइक है वो हमारा जो भी हमने बातचीत की है वो कंप्यूटर तक कैसे पहुंचाता है? कंप्यूटर को तो बाइनरी ही समझ में आती है, जीरो और वन ही समझ में आते हैं। तो जो Microphone है वो हमारे बोले हुए वर्ड्स को बाइनरी कोड के अंदर कन्वर्ट करता है और फिर वो उसे कंप्यूटर तक भेज देता है। Third point, it is often used in multimedia. We can also record voice on computer through this device.
अब हमारा क्या है कि जो ये Microphone है ये यूजली जो है मल्टीमीडिया के अंदर काम आता है और जो हम हमारी आवाज़ है जो हम रिकॉर्ड करना चाहते हैं कंप्यूटर के अंदर वो भी हम इसके थ्रू कर सकते हैं। जैसे अभी मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ तो मैं जो मेरे लैपटॉप के अंदर Microphone लगा हुआ है उसकी मदद से अपनी जो वॉइस है उसको रिकॉर्ड कर पा रही हूँ। ठीक है, तो ये एक इनपुट डिवाइस है। चलिए आगे देखेंगे। चलिए friends, so next is web camera. ये हमारी एक input as well as multimedia device है, ये दोनों के अंदर कवर होती है। चलिए, this device works as an eye of the computer. अब जो हमारा वेब कैमरा है वो हमारे एक कंप्यूटर की एक आंख की तरह काम करता है, क्योंकि आंखों से हम क्या करते हैं, हम कुछ देख पाते हैं, ठीक है, कि उसके सामने क्या है, उसी तरीके से ये कंप्यूटर की आई की तरह काम करता है। Through this device computer converts the image और photo into digital form and displays the same on the output device. अब वो क्या करता है कि वेब कैमरा के थ्रू उसके सामने जो भी है उसको कैप्चर कर लेता है और फिर उस इमेज को या उस फोटो को वो डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करता है और आपकी आउटपुट डिवाइस जैसे कि मॉनिटर है उस पर डिस्प्ले कर देता है। और जो वेब कैमरास होते हैं, अगर आप लैपटॉप यूज़र हैं तो आपने देखा होगा कि बिल्कुल आपकी स्क्रीन के ऊपर वाले पैनल के ऊपर एक कैमरा लगा होता है और अगर आप कंप्यूटर्स के ऊपर देखें तो ये कई बार से अलग से हम ऊपर ऐसे माउंट कर लेते हैं तो ये अलग ऐसे अलग से भी अवेलेबल होते हैं। Third point, the images and photos can also be saved on the computer. It is also used in teleconferencing. तो जो भी हमने इमेजेस कैप्चर की हैं वेब कैमरा के थ्रू वो आप अपने कंप्यूटर के ऊपर सेव कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, किसी भी फॉर्मेट के अंदर सेव कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर में डाल सकते हैं। और जो हमारा वेब कैमरा है वो सबसे ज़्यादा टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के काम आता है। जब भी हमें किसी से कोई वीडियो कॉल करनी होती है, किसी वीडियो कॉल के थ्रू कोई मीटिंग करनी है, कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है, तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। चल आगे देखते हैं। तो friends next input device is joystick. कुछ इस प्रकार की दिखती है joystick. First point, joystick is also called pedal. तो Joystick का जो दूसरा नाम है वो है पेडल। ये थोड़ा ध्यान में रखेंगे, कभी-कभी आपको फिलिप्स में पूछ सकते हैं या वन मार्क क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। Second point, it is a pointing device like a mouse. ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है बिल्कुल Mouse की तरह। Third point, it is like a stick and by moving it we can take the cursor at any place on the screen. जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो इस प्रकार का दिखता है, तो इसके ऊपर ऐसे एक स्टिक की तरह होता है, ये मूवेबल होता है, आप इसको लेफ्ट राइट ऊपर नीचे जो है मूव कर सकते हैं, अप एंड डाउन। इससे क्या होता है कि जैसे हम Mouse को हिला के एक पॉइंटर को किसी भी टाइम पे कहीं पे भी लेके जाते हैं, उसी तरीके से हम इसको मूव करके हमारा जो पॉइंटर है उसको कहीं पे भी मूव कर सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। फोर्थ पॉइंट देखेंगे, it is used mostly for playing games on computer. अब जो Joystick का इस्तेमाल है वो ज़्यादातर हम कब करते हैं, कोई भी वीडियो गेम्स को खेलने के टाइम पे।
तो जैसे कि अगर आप एक वीडियो कार रेसिंग की वीडियो गेम की फॉर एग्जांपल खेल रहे हैं तो उसमें क्या होगा कि जो आपकी कार है उसकी जो मूवमेंट है कि उसको आगे चलाना है, रिवर्स में लेके जाना है, लेफ़्ट टर्न, राइट टर्न, वो सभी जो है आप एक Joystick की स्टिक को किसी भी डायरेक्शन में मूव करके कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे करते हैं। तो our next input device is bar code reader. कुछ इस प्रकार का दिखता है। The use of this input device is increasing day by day. जो Bar Code Readers हैं उनकी जो डिमांड है, जो उनका यूज है वो हर दिन बढ़ता ही जा रहा है। BCR ये शॉर्ट फॉर्म है Bar Code Reader के लिए। Barcode reader scans a set of vertical bars having different width for specific data. तो जो Bar Code Readers हैं वो बार कोड को पढ़ते हैं, स्कैन करते हैं। जो बार कोड है वो क्या होता है, वो लाइंस होती हैं, थिक होती हैं, थिन होती हैं, ठीक है, वो उनकी विड्थ के ऊपर डिपेंड करता है। कुछ लाइंस लगी होती हैं उनको स्कैन करके रीड करता है। तो ये तो आपने कहीं पे भी किसी स्टोर में देखा हो तो कुछ भी हम पैकेट्स खरीदते हैं या कोई भी हम आइटम खरीदते हैं तो उसके ऊपर ऐसे कुछ लाइंस बनी होती हैं, उसे स्कैन करके हमें जो है जो हमारा शॉपकीपर होता है वो बताता है कि क्या उसकी प्राइस है, क्या उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है। ठीक है, तो ये जो है बार कोड्स होते हैं। इवन हमारी जो लाइब्रेरीज होती हैं, लाइब्रेरी की बुक्स के ऊपर एक ऐसे ही चिपकाया हुआ होता है पेपर, उसके ऊपर ऐसे ही लाइंस बनी होती हैं जिसके अंदर सारी डिटेल्स रहती हैं बुक की, तो वो Bar Code Reader से ही स्कैन हो रही होती हैं। Third point, the devices are available as handheld devices and are used to read merchandise in stores, library, books, medicines and various products. अब जो ये मशीन है ये बहुत ही छोटी सी और हल्की होती है जिसे आप बड़ी आराम से अपने हाथ में पकड़ के यूज कर सकते हैं। ये एक हैंड हेल्ड डिवाइस है और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि किस तरीके से लाइब्रेरी में और स्टोर्स के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है बार कोड को रीड करने के लिए। Fourth point, when the device is moved over the bars, it reads data from the bars and sends to the computer. ये हमारे कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड होती है और जैसे ही ये उन बार्स को, जो वो विड्थ डिफरेंस वाली जो हमारी लाइंस हैं, कुछ पतली हैं कुछ मोटी हैं, उनको उनके ऊपर हम इनको स्कैन करने के लिए डालते हैं तो वो उन, उन लाइन से डेटा को रीड करती है और हमारे कंप्यूटर को भेज देती है। Point number five, it can print details of the bars. जो बार्स हैं उनके अंदर इंफॉर्मेशन है जिनकी ये डिटेल्स को प्रिंट करती है। प्रिंट करने से हमारा मतलब यही है कि वो डेटा को कंप्यूटर में भेजती है, जो कि आगे हम प्रिंटर की हेल्प से प्रिंट भी कर सकते हैं डिटेल्स को। चलिए आगे देखेंगे।
चलिए आगे हम करते हैं। तो हमारी इनपुट डिवाइस है optical mark reader. The optical mark reader is a type of scanner. कुछ इस प्रकार का दिखता है Scanner की तरह। This device can read pencil marks on forms such as surveys और ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट फॉर्म्स। तो ये एक OMR sheet है। इसके अंदर अगर आपने कभी किसी भी तरह का ऑब्जेक्टिव टेस्ट दिया हो तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पे ऑप्शंस दी होती हैं, जो भी ऑप्शन करेक्ट होती है हम उसके सर्कल के अंदर पेंसिल से या ब्लैक पेन के साथ कलर फिल कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद जो ये शीट है वो इस तरीके से एक Scanner के अंदर, जो Optical Mark Reader Scanner होता है, उसके अंदर डाल दी जाती है और ये स्कैन कर लेता है कि कौन कहाँ पे आपने वो पेंसिल के साथ जो है मार्क लगाया है। It is extensively used in educational institutes to evaluate answer sheets of the students. अब इतने सारे बच्चे होते हैं जो एग्जाम्स के लिए अपीयर करते हैं और इतने सारे शीट्स को चेक करना ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है, तो जहाँ भी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होता है, ऑब्जेक्टिव का मतलब है कि बहुत सारी ऑप्शंस दी होंगी और आपको कोई एक सिलेक्ट करनी है चार में ऑप्शंस में से, या जितनी भी स्टैंडर्ड एक नंबर सेट होगा, तो वहाँ पे यूज किया जाता है और हर बच्चे को ऐसी एक शीट मिलती है जहाँ पे वो अपने आंसर्स को मार्क करता है और फिर वो Scanner के थ्रू चेक कर दी जाती हैं। It is very cost effective and accurate. अब अगर वही इतने सारे बच्चों की शीट्स हमें इंसानों से चेक करवानी हो तो कितने सारे इंसान जो हैं उस काम के लिए रिक्वायर्ड हैं, ठीक है, और कितनी सारी उन्हें हमें सैलरी पे करनी पड़ेगी। तो वहीं पे अगर हम एक, एक मशीन खरीद लें तो वो बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है कंपैरेटिवली, और ये हमेशा बहुत ही एक्यूरेसी से काम करेगी, कभी भी गलती नहीं लगने के चांसेस। वहीं अगर एक ह्यूमन चेक करेगा तो कभी एक गलती लग सकती है, पर इसमें नहीं लगेगी। ये बहुत ही एक्यूरेट है और ये बहुत ही जल्दी काम करता है, बहुत स्पीड भी है इसकी comparatively. Fifth, students use pencil to fill the circle on the OMR sheet. जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको एक OMR sheet बोलते हैं और इसके ऊपर हम पेंसिल से या ब्लैक पेन से जो है शीट को फिल करते हैं। शीट को फिल करने का मतलब यही है कि जो भी हमें मार्क करना है हम उसके सर्कल को उससे कलर करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। सो, हमारी नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है Optical Character Reader, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं OCR। OCR is an input device used to read a printed text, alphabetic और न्यूमेरिक। ये कुछ इस तरीके से दिखती है और वो हमारी किस काम आती है, हमारा जो प्रिंट किया हुआ टेक्स्ट है, चाहे फिर वो अल्फाबेट्स हो चाहे वो न्यूमेरिक हो, उसको रीड करने के काम आती है। OCR scans the text optically character by character. वो जो हमारा टेक्स्ट है उसको स्कैन करती है ऑप्टिकली, एक एक करेक्टर, करेक्टर बाय करेक्टर, एक एक करेक्टर के साथ उसको स्कैन करती जाती है। Converts them into a machine readable code. उसको जो उसने करेक्टर रीड किया है उसको एक मशीन रीडेबल, जो कि हमारी मशीन को समझ आए, ऐसे कोड में कन्वर्ट करती है। And store the text on the system memory, और वो हमारा जो सिस्टम है, हमारा जो कंप्यूटर है, उसकी मेमोरी में उसको स्टोर कर देती है। Third point, in India OCR technology is widely used in banking transactions. जो ओसीआर की जो टेक्नोलॉजी है ये बैंकिंग के अंदर बहुत ज्यादा यूज होती है इंडिया के अंदर। Bank cheques draft where OCR codes can be directly read by the machines. अब उसके अंदर क्या है, जो हमारे चेक्स होते हैं उनके ऊपर जो हमारा चेक का नंबर लिखा होता है, हमारा बैंक अकाउंट नंबर होता है, उसको हम इनके थ्रू आराम से जो है रीड कर लेते हैं और उनको कंप्यूटर के ऊपर स्टोर कर देते हैं। चलिए, तो नेक्स्ट इनपुट डिवाइस जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन, जिसको हम शॉर्ट में MICR भी बोलते हैं। So first point, MICR input device is generally used in banks as there are large number of checks to be processed every day. जो ये हमारी जो मशीन है ये सबसे ज्यादा जो जनरल इसका यूज है वो बैंक्स में होता है, बिकॉज बैंक में हर दिन बहुत सारे चेक्स आते हैं जिन्हें हमें प्रोसेस करना होता है। The bank's code number and check number are printed on the check with a special type of ink on a standard quality paper at a specific area called a MICR band. तो हमारा जो चेक होता है उसके वो एक बहुत ही स्पेसिफिक क्वालिटी का ऑब्वियसली होता है, तो उसके ऊपर एक MICR बैंड होता है। उस बैंड के ऊपर एक जगह होती है बैंड, जिसके ऊपर हमारा जो चेक का नंबर है और जो हमारा बैंक का कोड नंबर है वो एक स्पेशल टाइप ऑफ इंक से लिखे होते हैं। जो ये इंक है वो कुछ डिफरेंट मटेरियल जिसे हम बोलते हैं मैग्नेटिक मटेरियल की बनी होती है। चलिए, third point, the ink is made up of magnetic material. जो हमने अभी आप बात की कि जो इंक है वो मैग्नेटिक मटेरियल से बनी होती है। मैग्नेटिक का मतलब है चुंबकी। चलिए, when the check is inserted in the machine, the information printed on the check is magnetized and can be read by the OCR machine. अब जैसे ही आप चेक इस मशीन के अंदर डालते हैं, MICR मशीन के अंदर, जो वो इंक है वो मैग्नेटाइज हो जाती है और वो जो हमारी मशीन है उसको रिकॉग्नाइज करके वहाँ से वो डेटा रीड कर लेती है। चलिए आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट डिवाइस जो हमारी इनपुट डिवाइस है वो है trackball. A trackball is an input device which comprises ball fitted on a plate. कुछ इस प्रकार की दिखती है, एक प्लेट है उसके ऊपर एक बॉल फिट की गई है, ठीक है, जिसे हम Trackball बोलते हैं। The plate है sensors for directing detecting the ball's rotation. अब जो ये हमारी प्लेट है इसके ऊपर सेंसर्स लगे होते हैं जिससे कि वो ये देख पाते हैं कि जो हमारी बॉल है वो कहाँ पे उसकी मूवमेंट हो रही है, किस साइड को वो मूव कर रही है।
One or two buttons are provided with the trackball to control the movements of the cursor. अब जो इसकी के साथ जो है एक या दो बटन्स दिए होते हैं जिसके साथ हम जो Trackball है उसको यूज करके हम हमारे कर्सर की जो मूवमेंट है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। Fourth point, unlike the mouse a trackball is stationary and requires less space as compare to the mouse. अब कुछ बच्चे कहेंगे कि Trackball और Mouse में फिर डिफरेंस क्या है और दिखने में भी कुछ सेम लग रहे हैं, तो इसमें डिफरेंस ये है कि जो Mouse है उसे कुछ एरिया की ज़रूरत है, कुछ जगह चाहिए जिसके अंदर आप Mouse को यूज़ कर सकते हैं, उसको कुछ हिला के कहीं चला सकते हैं। पर वहीं पे जो Trackball है उसको इतनी जगह नहीं चाहिए। अब अगर इसी की बात करें तो ये बस इसी एक जितने रेक्टेंगल में पड़ी है उसी में पड़ी रहेगी और इसको आपको हिलाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ अपनी जो बॉल है उसी को वहीं पे मूव करेंगे और वो चल जाएगा। पर वहीं पे अगर एक Mouse की बात करें तो उसको जगह चाहिए चलाने के लिए, उसको थोड़ी जगह की जरूरत पड़ती है कंपैरेटिवली ज्यादा Trackball के कंपैरिजन में। Fifth point, it works easily on most surfaces which is a great advantage compared to other input devices like mouse. अब जो Trackball है क्योंकि उसको कहीं पे मूव नहीं करना है, आप उसको जहाँ पे भी प्लेस कर देंगे वो मोस्ट ऑफ द सर्फेसेस के ऊपर आराम से चल जाएगी, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर वहीं पे अगर हम एक Mouse की बात करें तो Mouse को एक बहुत ही प्लेन सरफेस चाहिए होता है काम करने के लिए। अगर आप उसको बेड पे रख के बेडशीट पे चलाने की कोशिश करेंगे तो Mouse नहीं चलेगा, पर वहीं पे शायद एक Trackball चल जाए। ठीक है, अगर आप उसको इस, किसी भी ऊपर नीचे के सरफेस पे Mouse को चलाने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं चलेगा, पर मे भी आपकी जो Trackball है वो चल जाए। तो वहीं पे हमारा कंपैरिजन आ जाता है कि जो Mouse है उसको स्पेस ज़्यादा चाहिए, Trackball को स्पेस नहीं चाहिए ज़्यादा, और जो हमारा Mouse है वो कुछ ही सरफेसेस पे चल पाता है, पर जो Trackball है वो काफ़ी हद तक सभी सरफेसेस पे कामयाब है। चलिए आगे चलते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है track pad. A trackpad or touchpad is a touch-sensitive interface surface that is used to manipulate and interact with laptop through fingertips. तो कुछ नहीं है फ्रेंड्स, जैसे कि एक लैपटॉप होता है उसके अंदर आपने देखा हो तो इस तरीके से एक रेक्टेंगल बना हुआ होता है जिसको हम फिंगर्स के साथ जब उसके ऊपर हम किसी भी टाइप के टच करते हैं फिंगर टिप्स के साथ, तो जो हमारा कर्सर है वो उसी तरीके से मूव करना स्टार्ट कर देता है। इसे हम ट्रैक पैड या फिर टच पैड बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे second point, track pad is inbuilt feature of laptop. तो ये एक इनबिल्ट है, इनबिल्ट का मतलब है ऑलरेडी हर लैपटॉप के अंदर ये होता ही है। Third point, it's an alternative to mouse to move the cursor around the screen, select and open applications etcetera. अब ये जो ट्रैक पैड है एक ऑल्टरनेटिव है एक Mouse के। अब जो लैपटॉप्स होते हैं उसके अंदर Mouse नहीं होता है, ठीक है, तो उसकी जगह पे ये Trackball दिया जाता है। इससे आप वो सारी फंक्शनैलिटीज कर सकते हैं जो कि आप एक Mouse से करते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप Mouse को कनेक्ट नहीं कर सकते, आप अलग से एक Mouse को खरीद के लैपटॉप से कनेक्ट कर सकते हैं, फिर वो चाहे वायर केबल वाला Mouse हो या वायरलेस Mouse हो, वो अलग चीज है। पर जो हमारा Keyboard आता है उसके अंदर अगर हम बिल्ट फीचर की बात करें तो इस तरीके से Trackball बना होता है। चलिए चलिए फ्रेंड्स आगे देखते हैं। तो जो हमारा इनपुट डिवाइस है वो है Touch Screen, ठीक है। ये एक डिस्प्ले डिवाइस होने के साथ साथ हमारा इनपुट डिवाइस भी है। जैसे कि जो हमारे कंप्यूटर के Touch Screen मॉनिटर्स हैं या फिर हमारे सेल फोन हैं, जो Touch Screen हमारे सेल फोन्स हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं। पॉपुलर अमंग यंग जनरेशन्स, तो जो ये टेक्नोलॉजी है Touch Screen की, ये ज़्यादातर जो है वो जो हमारी जो यंग जनरेशन है उसके अंदर पॉपुलर है। फोन्स तो अगर आज हम देखें तो सभी के पास Touch Screen फोन्स ही हैं। वहीं पे लैपटॉप्स भी Touch Screen और दूसरे स्क्रीन वाले आते हैं। तो यहाँ पे जो Touch Screen लैपटॉप हैं उनके ऊपर आप इस तरीके से फिंगर टच करके मूवमेंट कर सकते हैं और इनपुट कर सकते हैं। Interact with devices using finger और स्टाइलस, जैसे मैंने आपको बताया कि आप फिंगर से कुछ इनपुट कर सकते हैं या फिर आप स्टाइलस यूज कर सकते हैं। स्टाइलस कुछ नहीं है, एक पेन की फॉर्म में एक पेन ही होता है, ठीक है, जिसके अंदर आगे उसकी जो टिप होती है वो इस तरीके से बनी होती है कि जो कहाँ पे उसकी मूवमेंट हो रही है वो आपका Touch Screen या आपकी जो डिवाइस है वो रिकग्नाइज कर पाती है। Fourth point, alternative to a mouse और keyboard for navigating a G U I, ठीक है। अब जो ये हमारा Touch Screen है इसमें क्या हुआ है, जब हम टच कर पाते हैं तो ना तो हमें किसी Mouse की जरूरत पड़ती है और ना ही Keyboard की, क्योंकि हम हमारे फिंगर्स या स्टाइलस से ही टच करके कहीं पे पॉइंट भी कर सकते हैं स्क्रीन के ऊपर और वहीं पे हम उसके साथ टाइप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा जी यू आई होता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, ये इसकी फुल फॉर्म है, देख लेंगे। इसके जो नेविगेशन है, नेविगेट करने के भी जो काम आता है, ठीक है। Example, computer, laptop display, smartphones, tablets, video games, display panels of car etcetera. तो ये कहाँ पे जो Touch Screen है कहाँ कहाँ इम्प्लीमेंट होती है, ये कंप्यूटर में होती है, लैपटॉप डिस्प्लेज में होती है, हमारे फोन्स में होती है, टैबलेट्स में होती है। जो हम वीडियो गेम्स खेलते हैं वो भी हम बहुत बार जो है Touch Screen वीडियो गेम्स खेलते हैं। हमारे जो कार के कुछ पैनल्स होते हैं वो भी टच के ऊपर जो है काम करते हैं। वहीं पे अगर आप देखें जो आपके ए टी एम्स हैं जहाँ पे आप बटन्स के बिना भी आप वहाँ पे स्क्रीन पे भी टच करके किसी ऑप्शन को सिलेक्ट कर पाते हैं, वो भी Touch Screen ही होती है। चलिए, ये था आज का हमारा टॉपिक Input Devices का। आगे चलते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज हमने हमारे वीडियो के अंदर एक कंपोनेंट कवर किया हार्डवेयर कंपोनेंट सेक्शन में से, और जो बाकी के कंपोनेंट्स हैं वो हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो please like, share and comment below, and also please subscribe to the channel अगर अभी तक आपने नहीं किया है, और जो हमारी नोटिफिकेशन बेल है उस पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट टाइम नोटिफिकेशन आ जाए। So till then stay tuned and thank you.